नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे मधानी की वाइंडिंग किस प्रकार की जाती है और कितने नंबर वायर डाली जाएगी और कितने स्लॉट है। ये टोटल चौबीस स्लॉट है, जो इसके खांचों की संख्या है वो कुल चाल चौबीस है। तो हम इसको रिवाइंडिंग किस प्रकार करेंगे तो मैं आपको कम्प्लीटली बताऊंगा। हम इसको चौंतीस नंबर एल्यूमिनियम से वाइंडिंग करेंगे और इसमें टोटल कॉइल है जो आठ डलेगी, चार रनिंग और चार स्टार्टिंग की। तो इसकी जो फर्मा खोलना है अपने को वो साढ़े अठारह इंच खोलना है, क्योंकि ये अपने पास छः सूत की मधानी है और इससे बड़ी हो तो थोड़ा सा ज़्यादा खोल लें, वो साइज़ के हिसाब से खोला जाता है। तो अपने को साढ़े अठारह खोलना है और ये जो मीटर लगा हुआ है तो इसमें हम दो सौ तीस तीस टर्न की टोटल चार कॉइल बनानी है पहले। तो मैं चार कॉइल बना लेता हूँ और बीच में जो जोड़ है वो नहीं रखूँगा। तो मैं टोटल चार कॉइल बनाऊँगा। तो ये देखिए, मैं टोटल चार कॉइल बनकर दो सौ तीस तीस टर्न की चार कॉइल बनकर कंप्लीट हो चुकी है। तो मैं इन्हें फर्मे से है जो उतार लेता हूँ और इसमें किस प्रकार डालेंगे मैं कम्प्लीटली आपको बताता हूँ। तो इन सबको दोनों साइड से धागे से बांध लेना है ताकि वायर एक दूसरे में एक दूसरे के साथ में मिले ना और अच्छे से अपने वाइंड कर सकें। तो मैं धागे की सहायता से इसको बांध देता हूँ। मैंने टोटल तो बांध दी है, लास्ट रही है तो इसको भी अच्छे से बांध देता हूँ। ध्यान में रखें, अगर वायर से बांधोगे तो वायर अपने को दोबारा खोलनी रहेगी, अगर धागे से बांधोगे तो धागा ना खोलोगे तो ही चल जाएगा। और काटते वक्त ध्यान रखें वायर का कोई भी वायर अंदर ना जाए और कट ना जाए। तो आसानी से अपने दोनों साइड से बांध देते हैं। मैंने इस तरह तो मैंने कॉइल है जो दोनों साइड से बांध ली है। तो हम अब इसको इस फ्रेम से नीचे उतारेंगे। तो इस वायर है जो अपने पहले एक साइड में बांध रखी थी उसको भी दूसरी साइड में बांध देते हैं। और अब हम इसका जो नट है, ये दस नंबर नट है, तो इसको थोड़ा लूज़ करेंगे तो कॉइल आसानी से बाहर की ओर निकल जाएगी। तो मैं हल्के हल्के हाथों से इसको बाहर की तरफ खिसकाता हूँ और आसानी से जो निकल जाएगी। आप बिल्कुल भी इसमें खींचातानी मत करें ताकि वायर टूटने का डर रह, रहता है, क्योंकि एल्यूमिनियम वायर है और बहुत ज़्यादा पतली भी है। तो ये मेरी टोटल चार कॉइल बनकर कंप्लीट हो चुकी है। तो मैं इसमें आपको किस प्रकार से डालनी है इसकी प्रक्रिया बताऊंगा। तो पहले अपने को इस प्रकार से बारह पेपर वाइट और बारह पेपर जो ग्रीन शीट है, हरी शीट, उसके बारह पेपर काट लेने हैं। टोटल चौबीस पीस काट लेने हैं। तब हम इसको किस प्रकार से लगाएंगे, तो पहले अपने को एक सिंगल कॉइल लेना है और इस प्रकार से इसकी वायर जो बंधी हुई है उसको खोल देना है। सीरा है जो उसको खोल देना है और पूरा कॉइल दूसरी साइड में निकाल देना है। और पहले एक स्लॉट में डालकर दो बीच में खाली छोड़ देने हैं और फिर उससे अगले वाले में डाल देने हैं। मतलब एक से चार पिच होगी इसकी। ये देखिए दो बीच में खाली है और एक से चार हो गई है अपनी। तो हम इसमें ग्रीन पेपर लगा देंगे। अच्छे से ग्रीन पेपर लगा दें, कोई भी बाहर वायर बाहर ना रहे। तो मैं अच्छे से ग्रीन पेपर लगा देता हूँ दोनों पर। और दूसरी साइड में जो ज़्यादा है उसको थोड़ा सा खींच कर कंप्लीट कर देते हैं कॉइल को। बिल्कुल साथ में ना लगाएं, हल्का सा खींच ले। देखिए इस तरह। और जो दूसरी साइड है उसे एक साइड घुमाते हुए मैं दिखाता हूँ आपको। ये एक साइड पकड़नी है अपने को, ये कॉइल की एक साइड पकड़नी है। इस पर डलकर कंप्लीट हो गया जिसमें अपने वो पेपर डाल दिया है। जस्ट उसके आगे वाले में, मतलब अब चार बीच में छोड़ने हैं और आगे एक से छः वाले में दो बार देंगे, दो बार टर्न घुमाएंगे तो अपनी ये देखिए पाँच में हो गया। और दूसरे वाले इस साइड में डलेगी तो वो छः में डलेगी। ये देखिए इस प्रकार से अपने कॉयल को डाल देते हैं और एक राउंड और देंगे, वो इसी के ऊपर डालेंगे। ये पूरा कॉयल घुमाते हुए इसके ऊपर ही एक बार और डालेंगे, मतलब एक से चार में एक बार और एक से छः में दो बार कॉयल डालेंगे।
ये अपने चौंतीस नंबर एल्यूमिनियम से वाइंड की है। अगर आपको कॉपर से वाइंड करनी सीखनी हो तो मैं उसका वीडियो अलग से बना दूंगा। वो चौंतीस नंबर से वाइंड नहीं होती, कॉपर में वाइंड करते हो तो उसका अलग डाटा रहता है और वायर नंबर भी अलग रहता है। तो मैंने ये दूसरे वाले में डालना स्टार्ट कर दिया है और ये अपनी एक कॉयल है जो डलकर कंप्लीट हो गई है। इस पर भी वाइट पेपर लगा देते हैं। ये अपने इस प्रकार से टोटल चार कॉयल डालेंगे। ये देखिए अच्छे से पेपर लगाकर कंप्लीट हो गया है। और हल्के हाथ से वायर को है जो दबा दें, नीचे की तरफ दबाव रखें ताकि पेपर पेपर है जो बाहर ना निकले और अपनी मोटर की सफाई है जो अच्छी से आती रहे। ये इसका एक सिरा बाहर निकला हुआ है और ये दूसरा सिरा है जो दूसरे वाली कॉयल के टच है। तो इसको राउंड देते हुए मतलब एक से तीन कनेक्शन होते हैं। अगर इसका कनेक्शन का वीडियो अलग से बनाऊंगा मैं आपको समझाने के लिए। तो अपने ये कॉयल डालेंगे, एक स्लॉट बीच में खाली छोड़ेंगे क्योंकि वो एक से छः में डलेगा। तो अपने ये खाली छोड़ दिया है, एक से छः में आएगा जिसमें इसमें डाला था, और सेम उसी प्रकार से ये भी कॉयल डाल देते हैं। पहले में एक से चार, एक से चार में एक बार ही राउंड देना है और एक से छः में दो बार देना है। तो ये देखिए मेरी ये वायर अटैच है इसके साथ में और इसकी दूसरी वायर है जो दूसरे वाले कॉयल के साथ में अटैच है। तो अपने को ग्रीन पेपर लगा देना है दोनों में और एक से छः में दो राउंड अच्छे से दे देने हैं। सेम उसी प्रकार से देने हैं जिस प्रकार से अपने पहले फर्स्ट कॉयल में दी थी। आप चाहो तो ये धागा निकाल भी सकते हो, पर मैं नहीं निकाल रहा क्योंकि ये कोई हमारे दिक्कत नहीं कर रहा है, तो हम इसको खोलेंगे नहीं और इसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा वेस्ट होता है, तो मैं टाइम की बचत कर रहा हूँ क्योंकि वीडियो लॉन्ग हो जाएगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर कर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। मैं इसी प्रकार के वीडियो बनाता रहता हूं ताकि आपको सीखने का कुछ अच्छा मौका मिले। तो मैंने इस प्रकार से टोटल चार कॉयल डालकर कंप्लीट कर दिया है।
अब मैं इनको सबको अच्छे से बांध देता हूँ ताकि कोई भी वायर है जो बिखरे ना। तो इस प्रकार से मैं आपको टोटल चारों कॉइल है जो दोनों साइड से बांध दूंगा चारों को। तो मैं इनको फटाफट से बांध देता हूँ। तो मैंने कॉइल तो चारों तरफ साइड से बांध दी है, चारों कॉइल दोनों साइड से बांध दी है। अब इसमें टेप लगाएंगे। जो टेप अपने फर्नीचर वगैरह में काम लेते हैं वो भी टेप आप लगा सकते हैं, क्योंकि ये इतनी लोड में नहीं चलती। और आप सबको इन सबको टेप लगाते हुए कवर कर देते हैं। आपको इस प्रकार से कुछ टेप लगानी है और वायर का ध्यान रखें, वायर ना टूटे, और अच्छे से टेप लगा दें दोनों साइड में, चारों चारों कॉइलों पर अच्छे से टेप लगा देते हैं। तो मैं जल्दी से टेप लगा देता हूँ। मैंने टेप लगा दी है। इस प्रकार से आपको भी दोनों साइड में टेप लगानी है। और दो सिरे हैं जो निकल गए हैं बाहर। अगर आपको कनेक्शन का वीडियो बनाना सीखना है तो मैं उसका वीडियो अलग से बनाऊंगा, जो कि नेक्स्ट वीडियो होगा। तो आप आसानी से इसे देख सकते हैं। मैं उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो मैं स्टार्टिंग के लिए भी चौंतीस नंबर वायर एल्यूमिनियम का ही यूज़ करूँगा। और जो इसकी फर्मे की साइज़ है तो उसको थोड़ा सा आधा इंच घटा देंगे। मतलब उसमें अठारह इंच था, उसमें साढ़े अठारह इंच था, तो इसमें अठारह इंच रखेंगे। और इसमें ये पहले अठारह इंच था तो इसको अठारह इंच करेंगे। तो इस प्रकार से ये देखिए बिल्कुल अपने अठारह इंच साइज है जो खोल रखा है मैंने। तो मैंने ये फर्मा अठारह इंच खोल दिया है और अब इसको हम वाइंड करेंगे। तो वाइंड अपने चौंतीस नंबर एल्यूमिनियम से ही करेंगे, क्योंकि स्टार्टिंग और running same wire same turn से वाइंड होता है इसमें।
तो अपने टोटल चार कॉयल बना लेंगे दो सौ तीस तीस टर्न के, क्योंकि सेम उसी प्रकार से इसमें भी चौंतीस नंबर ही वायर डलेगी। और दो सौ तीस तीस टर्न की मैंने चार कॉयल है जो बना रखी है। देखिए, तो मैं इसको अब किस प्रकार से आपको डालना है तो मैं आपको वो बताऊंगा। तो फर्स्ट कॉयल डालनी है जो पहले अपने रनिंग में जो एक से चार डाली थी सिंगल कॉयल उसके ऊपर डलेगी, और जो बीच में खाली स्लॉट है वो एक से छः होंगे। तो ये देखिए, इस पेपरों को, पेपर है जो इनको दबा लें हल्का हल्का ताकि वायर अच्छे से ऊपर आ सके। तो अपने एक राउंड है जो एक से चार वाले में डलेंगे, जो ग्रीन सीट डाली थी उनमें डलेंगे, वाइट वाली है उसमें कुछ नहीं डलेगा। तो अब इस पर वाइट पेपर डालेंगे ताकि मोटर की सफाई है जो अच्छे से आ सके। एक सिरा डाल दिया है और दूसरे दूसरे वाला जो दो वाइट बीच में लगाए हुए थे पहले उनको छोड़ दें और अगले जो ग्रीन लगाया था उसके ऊपर डाल दें और वाइट पेपर है जो लगा दें। तो मैंने इस प्रकार से एक से चार में एक कॉयल डाल दी है। इसमें आपको एक ही राउंड रखना होगा और एक से छः वाले में है जो उसी प्रकार जिस प्रकार रनिंग में अपने दो राउंड रखे थे उसी प्रकार अपने को इसमें भी दो राउंड ही रखने होंगे। थोड़ा सा ध्यान रखें वायर टूटे ना, आप आसानी से इसे वाइंड कर सकते हैं। ये देखिए, इस प्रकार से अपने को हल्का हल्का वायर डाल देना है और इस प्रकार से आप आसानी से डाल सकते हैं। इसमें भी एक से छः वाले में दो राउंड देने होंगे। तो अपने एक से छः के लिए बीच में खाली स्लॉट रख रखे हैं तो उसमें दोनों राउंड मैंने दे दिए हैं। ये लास्ट राउंड है तो इसको हम दे देते हैं। ये देखिए, तो अपने इसी प्रकार से चारों कॉयल डालकर कंप्लीट कर दी है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर कर हमारे साथ जुड़े रहें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे और आप इस प्रकार के वीडियो से कोई भी मिस ना हो पाए।
तो मैं कनेक्शन का वीडियो है जो अलग से बनाऊंगा। तो मैंने ये टोटल चार कॉइल, चार टर्न है जो बाहर निकल गई है और उनके साथ में मैं कनेक्शन करूंगा। अब इसको अच्छे से एक साइड से धागा लगा लेते हैं। तो मैं अच्छे से जल्दी से धागा लगा देता हूं और आपको दिखाता हूं किस प्रकार से लगाना होगा। ये देखिए, मैंने एक साइड में अच्छे से धागा लगा दिया है और दूसरी साइड में कनेक्शन रहेंगे। अगर कनेक्शन का वीडियो चाहिए तो मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। Thank you for watching video.